Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज मैं आप लोग के लिए जो इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ वो सारे स्टूडेंट जो स्पेशली B.Ed 1st year के स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी टेंशन में, इवन सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स को भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि कोई नोटिस जो है क्लियर वे में नहीं मिल रहा है। तो आज मैं जो आपको इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ वो इसलिए है कि आप किस तरह से अपना प्रिपरेशन करें कि अगर कुछ नोटिस आता है एग्ज़ाम से रिलेटेड या कुछ भी तो उसमें आपको प्रॉब्लम ना हो और किस तरह के एग्ज़ाम जो है कंडक्ट किए जा सकते हैं। एग्ज़ाम होगा ये लगभग आप समझ के चलिए कि 90% जो है वो आ, मतलब फ़ाइनल हो चुका है। बिहार स्टेट, राजस्थान ऐसे कुछ स्टेट्स हैं जो कि अभी तक अनाउंस नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो अभी कल इन्फॉर्मेशन जो आई हुई है कि अब स्कूल और यूनिवर्सिटीज़ जो भी हैं, कॉलेजेस अभी ओपन नहीं होंगे, तो उनके बाद अब उनका भी verdict within one week definitely आ जाएगा। और ज़्यादातर चांसेस है कि वो लोग अगस्त के लास्ट तक जो है, अगस्त में बोली जुलाई के लास्ट तक या अगस्त के फर्स्ट वीक तक जो है एग्ज़ाम कंप्लीट करवा लेंगे। तो that means कि अगर ओवरऑल आप देखें तो अब आपके पास जो है फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ और ट्वेंटी फाइव डेज़ है, उसके अंदर ही आपको प्रिपरेशन करनी है। दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि एग्ज़ाम जो भी लिया जा रहा है उसमें ऐसा है कि एग्ज़ाम तो लिया तो जा रहा है लेकिन थोड़ा सा लिबरल हो रहा है। क्वेश्चन पेपर जो सेट किया जा रहा है वो थोड़ा सा लिबरल किया जा रहा है। तो किस किस तरह से एग्ज़ाम होने की संभावना है B.Ed 1st year के स्टूडेंट्स के लिए, आज हम लोग वो डिस्कस करेंगे। तो आज का Video मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले फ्रेंड्स, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। बीएड एंट्रेंस का क्लास जो बिहार बीएड एंट्रेंस होने वाला है, अभी आपका यूपी बीएड एंट्रेंस होने वाला है, इस तरह से जितने भी बीएड एंट्रेंस के होने वाले हैं उसका क्लास जो है कंडक्ट करवाया जा रहा है दस बजे, डेली दस बजे क्लासेस लिए जाते हैं। चलिए आज की बात कर लूँ, इसमें एग्ज़ाम कैसे हो सकते हैं। तो देखिए अभी तक जितनी यूनिवर्सिटीज़ ने अनाउंस किया है, कुछ ने प्रमोट किया है तो कुछ ने एमसीक्यूज़ बेसिस को जो है चूज़ किया है। एमसीक्यू पे अगर क्वेश्चन होता है, अगर आपको क्वेश्चन आता है आपके एमसीक्यू पे तो थोड़ा सा आप लोग के लिए ईजी हो जाएगा क्योंकि आपके पास ऑप्शन रहेंगे तो मल्टीपल चॉइसेस रहता है, तो आप उसमें से कोई एक लगा करके टिक लगा करके सही हो सकता है। दूसरी बात है कि इसमें भी ऑप्शन दिए जा रहे हैं, मतलब कि अगर आपके आ, आपको सेवेंटी जो है एमसीक्यूज़ मिल रहे हैं, सेवेंटी आपको करना है तो उसमें आपको जो है एट्टी, नाइन्टी, हंड्रेड तक एमसीक्यूज़ दिए जा रहे हैं, ऐसा प्लानिंग किया जा रहा है। तो एग्ज़ाम होंगे तो इस बेसिस पे होंगे, या तो एमसीक्यूज़ हो जाएंगे और डिस्क्रिप्टिव हुआ तो डिस्क्रिप्टिव में ऑप्शन तो रहेंगे ही। इसलिए अगर आप ये सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम नहीं होगा या फिर प्रमोट हो जाए, क्योंकि वैसा कहीं से भी नहीं आ रहा है देखने को कि किसी के बोलने से या कुछ करने से एग्ज़ाम को रोक दिया जा रहा हो, ऐसा नहीं है। हर यूनिवर्सिटीज़ एंड हर स्टेट को गवर्नमेंट की तरफ से फ्री कर दिया गया है कि आप जैसे चाहें वैसे एग्ज़ाम कंडक्ट करवा करवा सकते हैं या फिर आप चाहें तो प्रमोट कर सकते हैं। तो यूनिवर्सिटीज़ फ्री है किसी भी तरह से एग्ज़ाम लेने के लिए। अब आप लोग को लिए रेडी होना है किसी भी तरह से एग्ज़ाम देने के लिए, चाहे वो एमसीक्यूज़ हो या डिस्क्रिप्टिव हो, लेकिन अब आपको रेडी होना है। ये स्पेशली बिहार और झारखंड के स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि एंड राजस्थान ऑल्सो। आज एक स्टूडेंट हैं जो कि राजस्थान के बारे में पूछ रहे थे, तो अभी तक तो कुछ वर्डिक्ट नहीं आया है, आने दीजिए, मैं डेफिनेटली आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दूंगी एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दूंगी आप लोगों को, जो सही होगा वही मिलेगा। फिर मिलूंगी दूसरे वीडियो के साथ, और अगर कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो आपको in the night night time में भी आपको वीडियो मिल जाएगा। Till then have a nice day.